Hi guys welcome to Be Banker स्वागत है आपका आज की क्लास में, आज की वीडियो में। मैं हूं प्रीति मैम और आज मैं लेकर के आ गई हूं आपके लिए एक और नई जबरदस्त वाली क्लास। सो, क्या होने वाली है आज की क्लास, चलिए जल्दी से जान लेते हैं। तो आज बेसिक्स इंग्लिश की सीरीज में हम लोग पढ़ने वाले हैं एम के प्रयोग, ए एम एम के प्रयोग आज हम लोग जान लेंगे। तो चलिए जान लेते हैं एम कैसा उपयोग होता है, कहाँ उपयोग होता है, कब कब उपयोग होता है, सारी चीजें इस क्लास में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। उसके पहले अगर चैनल पर नए हैं, पहली बार इस क्लास को देख रहे हैं तो जल्दी से कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब। सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकॉन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि जब भी हमारी कोई नई क्लास आए सबसे पहले आपको पता लग जाए। आप सीधे सीधे हमसे जुड़ सकते हैं इस व्हाट्सएप नंबर के जरिए हमारी बुक्स, हमारी ई बुक्स, हमारी पेड कोर्सेज के बारे में जानने के लिए, साथ ही साथ ये वाली क्लास और इसके जैसी ढेरों क्लास डायरेक्टली अपने मोबाइल तक पाने के लिए आप कर सकते हैं हमें किसी भी सोशल मीडिया साइट्स पर फॉलो। तो चलिए शुरू करें आज की क्लास। तो जैसा कि मैं हमेशा बताती हूँ, किसी भी शब्द का उपयोग करने से पहले क्या जानना जरूरी है, मतलब जानना जरूरी है। जी हाँ, तो चलिए सबसे पहले मतलब जान लेते हैं कि एम का मतलब क्या होता है। ए एम एम इसको पढ़ते हैं, उसका मतलब होता है हूं। क्या मतलब होता है? मतलब होता है हूं। और याद रखिए एम का इस्तेमाल हमेशा हमेशा आई के साथ ही होगा, जैसे I am, clear, I am या एम आई। कैसे I am और एम आई हो रहा है, ये सारी चीजें पूरे क्लास में बताऊंगी। तो चलिए जान लेते हैं अलग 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 तरह के वाक्य एम के उपयोग के साथ। पहला, I am sure, मुझे यकीन है। श्योर का मतलब यकीन होना, मतलब आश्वस्त होना बेसिकली। I am sure, मुझे यकीन है। I am sure. Am I wrong, क्या मैं गलत हूं? एम आई रॉन्ग, क्या मैं गलत हूं? एम आई रॉन्ग, रॉन्ग का मतलब क्या होता है? गलत, ठीक है। तो एम आई रॉन्ग का मतलब क्या हो जाएगा? क्या मैं गलत हूं? Am I wrong. I am ready, मैं तैयार हूं। I am ready, मैं तैयार हूं। I am ready. I am happy, मैं खुश हूं। I am happy, मैं खुश हूं। I am happy. अगर यहाँ पे होता I am sad, तो सैड का मतलब क्या होता है? दुखी। तो I am sad मतलब मैं दुखी हूं। I am happy मतलब मैं खुश हूं। I am happy. Clear है? चलिए बढ़ते हैं आगे। I am afraid, इसका मुझे डर लग रहा है या मैं डरा हुआ हूँ। क्लियर? दोनों ही हो जाएगा इसका। I am afraid मुझे डर लग रहा है या मैं डरा हुआ हूँ। मैं डरा हुआ हूँ, I am afraid. तो देखिए बेसिकली होता क्या है ना कि I am afraid का मतलब जो है ये दोनों ही इसके जगह पे आप दोनों ही वाक्य इस्तेमाल कर सकते हैं। जब भी आपको बोलना हो मैं डरा हुआ हूँ या मुझे डर लग रहा है, तो आप समझ के देखिए spoken english यानी कि बोलने वाले इंग्लिश जो हम लोग बोलते हैं उसमें हम लोग मैं डरा हुआ हूँ कभी भी इस तरीके के लाइंस का इस्तेमाल नहीं करते हैं। हम लोग हमेशा प्रैक्टिकल चीज़ों को सीखते हैं, ठीक है। तो ऐसे I am afraid मैं डरा हुआ हूँ आप बोल सकते हैं, लेकिन क्योंकि हम लोग रोज़मर्रा की लाइफ में इस तरीके के वाक्यों का इस्तेमाल नहीं करते हैं तो इसका इसी वजह से क्या बन जाता है, मुझे डर लग रहा है। जी हाँ, I am afraid मुझे डर लग रहा है, बात सेम है, मैं डरा हुआ हूँ या मुझे डर लग रहा है, बात सेम है, I am afraid. Clear है? तो कई बार स्पोकन में हम लोग प्रैक्टिकल सेंटेंसेस के ऊपर बेस्ड क्लासेस कराते हैं, कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। कई बार मुझे कमेंट में आते हैं कि मैम ये ऐसे क्यों हुआ, ये वैसे क्यों नहीं हुआ, या ये ऐसे होना था। आप निश्चिंत रहिए, आप कहीं पढ़ रहे हैं तो निश्चिंत तौर के पे बात है, हमारी मटेरियल पूरी रिसर्च होती है, इतने सालों का एक्सपीरियंस है हमारा, तो डोंट वरी, जो बता रही हूँ उसको आराम से फॉलो करिए, आप आराम से अंग्रेजी बोलने लगेंगे। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे। I am a stranger here, मैं यहाँ एक अजनबी हूँ। I am a stranger here, मैं यहाँ एक अजनबी हूँ। I am a stranger here. I am eating an apple, मैं एक सेब खा रहा हूँ। I am eating an apple, मैं एक सेब खा रहा हूँ। I am eating an apple. Clear है? चलिए बढ़ते हैं आगे। What am I to do, मुझे क्या करना है। What am I to do, मुझे क्या करना है। What am I to do. I am near the station, मैं स्टेशन के पास हूँ। I am near the station, मैं स्टेशन के पास हूँ। I am near the station. Who do you think I am, आप मुझे क्या समझते हो। Who do you think I am, आप मुझे क्या समझते हो या आप क्या समझते हो मैं कौन हूँ। ये दोनों ही वाक्यों की जगह पे who do you think I am आप इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। Who do you think I am, आप मुझे क्या समझते हो या आप क्या समझते हो मैं कौन हूँ, ठीक है। आप दोनों का ही इस्तेमाल कर सकते हैं। Who do you think I am. I am no longer a child, मैं अब बच्चा नहीं हूँ। I am no longer a child, मैं अब बच्चा नहीं हूँ। I am no longer a child.
He is stronger than I am वो मुझसे ज़्यादा ताकतवर है, मुझ पे, मुझसे ज़्यादा मज़बूत है। Clear he is stronger than I am वह मुझसे ज़्यादा मज़बूत है या वो मुझसे ज़्यादा ताकतवर है। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे। I am able to drive a car मैं एक कार चलाने में सक्षम हूँ। मैं एक कार चलाने में सक्षम हूँ। I am able to drive a car मैं एक कार चलाने में सक्षम हूँ। I am able to drive a car मैं एक कार चलाने में सक्षम हूँ। क्लियर है? I am able to drive a car I am willing to help you मैं आपकी मदद करने को तैयार हूँ। I am willing to help you मैं आपकी मदद करने को तैयार हूँ। I am willing to help you I am not certain about that मैं उसके बारे में निश्चित नहीं हूँ। सर्टन का मतलब होता है निश्चित। इस तरीके के वोकेबलरी की क्लासेस मैंने ऑलरेडी ले रखी हैं तो जल्दी से डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक देखिए और वोकेबलरी की सारी की सारी क्लासेस देखिए, पढ़िए, नोट्स बनाइए, याद करिए। नहीं तो फिर अंग्रेजी कैसे बोलेंगे? वोकेबलरी वो जितनी भी इंपॉर्टेंट वोकेबलरी है वो सारी करा रखी है, ठीक है? I am not certain about this मैं उस बारे में निश्चित नहीं हूँ। I am not certain about this मैं उस बारे में निश्चित नहीं हूँ। I am not certain about this about that देखिए I am not certain about that तो आप बोलेंगे मैं उस बारे में निश्चित नहीं हूँ। I am not certain about this तो मैं इस बारे में निश्चित नहीं हूँ। क्लियर है? एक शब्द का बदलाव होता है दिस और दैट और हिंदी में उस या इस। क्लियर? फिर से समझ लेते हैं। I am not certain about that मैं उस बारे में निश्चित नहीं हूँ, या I am not certain about this मैं इस बारे में निश्चित नहीं हूँ। क्लियर है? दो सेंटेंसेस हमने पढ़ लिए। चलिए बढ़ते हैं आगे। I am a student but he is not मैं एक छात्र हूँ लेकिन वह नहीं है। मतलब वो कौन नहीं है? छात्र नहीं है, क्योंकि यहाँ पे छात्र की बात हो रही है। I am a student but he is not मैं एक छात्र हूँ लेकिन वह नहीं है। I am a student but he is not. Be quiet while I am speaking जब मैं बोल रहा हूँ तो शांत रहें। Be quiet while I am speaking जब मैं बोल रहा हूँ तो शांत रहें। Be quiet while I am speaking. I will show you that I am right मैं आपको दिखाऊँगा कि मैं सही हूँ। I will show you that I am right मैं आपको दिखाऊँगा कि मैं सही हूँ। I will show you that I am right मैं आपको दिखाऊँगा कि मैं सही हूँ। You are in a better place than I am तुम मुझसे बेहतर जगह पर हो। You are in a better place than I am तुम मुझसे बेहतर जगह पर हो। You are in a better place than I am.
I am a teacher, मैं एक शिक्षक हूँ। I am a teacher, मैं एक शिक्षक हूँ। I am a teacher. I am a doctor, मैं एक डॉक्टर हूँ। I am a doctor, मैं एक डॉक्टर हूँ। I am a doctor. I am studying, मैं पढ़ रहा हूँ। I am studying, मैं पढ़ रहा हूँ। I am studying. I am going, मैं जा रहा हूँ। I am going, मैं जा रहा हूँ। I am going. I am glad to meet you, मैं तुमसे मिलकर खुश हूँ। I am glad to meet you, मैं तुमसे मिलकर खुश हूँ या मुझे तुमसे मिलकर खुशी हुई। I am glad to meet you. I am very tired, मैं बहुत थक गया हूँ या मैं बहुत थक गई हूँ। अगर मेल मेंबर है तो थक गया हूँ और लड़की है तो थक गई हूँ। I am very tired, मैं बहुत थक गया हूँ या मैं बहुत थक गई हूँ। I am learning English, मैं अंग्रेजी सीख रहा हूँ। सीख रहे हैं ना आप? I am learning English, मैं अंग्रेजी सीख रहा हूँ। I am learning English. I am speaking English, मैं अंग्रेजी बोल रहा हूँ। I am speaking English, मैं अंग्रेजी बोल रहा हूँ। I am speaking English. Clear है? सो, ये थी आज की क्लास। इसके साथ ही आपके लिए है एक गुड न्यूज़, वो है कि बहुत जल्द आप सबकी रिक्वेस्ट पे तीन ई बुक्स मैं लॉन्च करने वाली हूँ, जो कि एक होगी बेस्ड helping verbs के ऊपर। मैं जितनी भी क्लासेस कराती हूँ उसमें जितने भी helping verbs या कॉन्सेप्ट्स की क्लासेस होती हैं उसके ऊपर बेस्ड एक बुक होगी। एक होगी डीएलएस के ऊपर बेस्ड, यानी कि डेली लाइफ सेंटेंसेस, यानी कि रोजाना प्रयोग होने वाले वाक्य, और एक होगी वर्ड्स के ऊपर रोजाना प्रयोग होने वाले शब्द। ऐसे शब्द मैं बोलती हूँ ना, ऐसे बहुत सारे शब्द हैं जिनके बिना आप अंग्रेजी बोल ही नहीं सकते, वो सारे शब्द होंगे इस किताब में। क्लियर? तो आप में से कौन-कौन इस किताब के लिए नीचे कमेंट कर रहा है मुझे कि हाँ मैम मुझे चाहिए, जल्दी से कमेंट करिए। इसके साथ ही क्लास पसंद आई है तो क्लास को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। और इसके साथ ही अगर आपने अभी तक हमारी फ्री Spoken English की कोर्स जिसका नाम है साढ़े छः घंटे में अंग्रेजी बोलें नहीं देखी है तो किस चीज़ का इंतजार कर रहे हैं? जल्दी से इस नंबर पर व्हाट्सएप करिए और अपने लिए अभी मंगवाइए साढ़े छः घंटे वाली फ्री Spoken English की कोर्स, जिसमें आपको मिलती है सिक्सटी प्लस वीडियो लेक्चर्स और उसके साथ ही उसी कोर्स पर बेस्ड ई बुक की फ्री सैंपल भी आपको मिल सकती है। तो जल्दी से आप मंगवाइए अपने लिए अपनी ये कोर्स और ई बुक की फ्री सैंपल। इसके साथ ही अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं हमारे premium WhatsApp spoken English course में, तो इसकी इंक्वायरी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। इंक्वायरी किस बात की करनी है?
कि, कि कितने दिनों का कोर्स है, कैसे होगा, कब क्लास आएंगी, कैसे होमवर्क मिलेगा, कैसे चेक होगा और सबसे ज़रूरी बात कि अगली बैच इस कोर्स की कब शुरू हो रही है। ये है बेसिक इंग्लिश ग्रामर कोर्स, यानी कि इंग्लिश ग्रामर की बेसिक वाली कोर्स जो करता है आपको एडवांस कोर्स के लिए पूरी तरीके से तैयार। तो जल्दी से अगर आपको एडवांस कोर्स के लिए तैयार होना है, क्योंकि एडवांस कोर्स के लिए तैयार हुए बिना एडवांस क्वेश्चंस नहीं बनेंगे और एडवांस क्वेश्चंस ही आजकल एग्जाम में आते हैं, ये तो आपको पता ही होगा। तो जल्दी से इस नंबर पर इंक्वायरी करिए, पता करिए इसकी अगली बैच कब शुरू हो रही है। अब भाई बच्चों को ग्रामर सिखाना ना बच्चों का खेल नहीं होता, लेकिन अब ये आसान है क्योंकि बी बैंकर लेकर के आया है basic English grammar for kids, जो कि है छोटे बच्चों के लिए स्पेशल एक कोर्स एक्सपर्ट्स द्वारा डिजाइन, जिसमें बच्चे खेल खेल में इंग्लिश ग्रामर सीख जाते हैं। जी हाँ, ग्रामर, और वो भी खेल खेल में। बच्चों को हो जाता है कॉन्सेप्ट क्रिस्टल क्लियर। तो बिल्कुल इस नंबर के इंक्वायरी करके पता करिए कि इसकी अगली बैच कब शुरू हो रही है, अगर आपके घर में बच्चे हैं तो। ये है favourite English grammar and writing for school, जैसा कि नाम से पता चल रहा है, ग्रामर और राइटिंग स्कूल के लिए। आप किसी भी क्लास में पढ़ते हो, आप किसी भी स्कूल में पढ़ते हो, आप किसी भी बोर्ड के स्टूडेंट हो, ये कोर्स बिल्कुल आपके लिए है। इंग्लिश ग्रामर और राइटिंग तो आती है ना, राइटिंग से मतलब message writing, notice writing, essay writing, letter writing and what not, ये सारी चीजें आपको इसमें कवर कराई जाती हैं। इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। और अगर आप वाकई एक सीरियस एस्पिरेंट है जो किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो प्रीमियम कॉम्पिटिटिव इंग्लिश कोर्स बिल्कुल आपके लिए है। चाहे हो आरसी, चाहे हो वोकैबुलरी, चाहे हो बेसिक ग्रामर, एडवांस ग्रामर, चाहे हो बेसिक क्वेश्चन या एडवांस क्वेश्चंस, आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग आपको ये सारी की सारी चीजें कराई जाती हैं इस कोर्स में। सो इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। इंक्वायरी करते वक्त बस ध्यान रखें, कोर्स का नाम लिख के इंक्वायरी भेजें ताकि हमारे प्रतिनिधि आप तक सही समय पर सही जानकारी पहुंचा पाएं। जानकारी मिलने में लगभग 12 से 48 घंटों का वक्त लग जाता है, तो कृपया प्रतीक्षा करें। अगर आपने मैसेज कर दिया है तो निश्चिंत हो जाएं, हम आपसे खुद संपर्क कर लेंगे। So yes guys, that's it for today. Thank you so much for watching. Be with Be Banker, empowering lives through knowledge. Thank you so much for watching. Stay tuned to Be Banker.